भारती जंता पार्टी के द्वारा इन दिनों सदस्ता अभियान चलाया जा रहा है गाजीपूर में भी इस अभियान को गती देने के लिए आज भाजपा के प्रदेश अध्यर भुपेंद चौदरी गाजीपूर पहुचे और जनपत के कई इलाकों में कारकरताओं से मिले औ सदस्ता अभियान के गती देने के बात बात किया इस दोरान उन्होंने बताया कि प्रदेश बूत पर 200 से अधिक सदस्त बनाए जाने का भारती जंता पार्टी के द्वरा लच्छ रखा गया है वहीं उन्होंने राजनीत पर बयान देते हुए कहा कि राहुल गांधी और अ समानत मिली है वो दोस्मुक्त नहीं हुए हैं सभी को धैरे के साथ नियाए पालका पर विश्वाद रखना चाहिए और बिंद्र क्रेजरिवाल अभी निर्दोस साबित नहीं हुए भुपेंद्र चौधि ने अकले स्यादों के मठादीश मापिया के बयान प्रका कि समाजवादी पार्टी का ये चरित रहे कि हमारे साधू संतो मंदीर मठो आस्था के प्रतियुकों के बारे में ऐसा बोलते हैं जबकि हमारी सरकार अपरात को पुरी तरह से खत्म करने का क अधीपुर में हम लोगों ने इस सदस्ता अभियान को आगे बढ़ाया माने प्रधान मंत्री जी के सदस्ता गिर्ण करने के बाद सेतंबर 2014 से ये अवियान प्रारम हुआ और इस अवियान को पहले चरण में हम लोगों ने सभी गाओं में जाकर बूथों पर सरस्ता करने का पाईटी का निर्ण है हमें 25 तारिक तक ये काम पूरा करने क्योंकर भारतियंता पाईटी का हमें संगठर भी बनाना है तो ऐसे हमारी प्रात्मी की काई बूथ है तो बूथ पर 200 सरस्ते सभी बूथों पर बनाए ये पाईटी का संकर अगले चरण में हम लोग सामुल सरस्ता करेंगे अगला चरण पहली अक्तूबर से और 15 अक्तूबर तक हम लोग सामुल सरस्ता केम्प लगा कर बड़े-बड़े बिज्याले हैं सार्जयों की स्थान है और सामुल सरस्ता करेंगे देशबर में भारतियंता पार्टी का 11 करों सरस्ते बनाने का लक्स हमने चार राजजय ऐसे हैं जो चुनाप से प्रभावित हैं उन्हों को छोड़ा गया है और उस्तर प्रदेश में भी भारतियंता पार्टी पृति एक बूत पर 200 सरस्ते बनाने की लक्स के साथ हम लोग पूरी टाकत के साथ हमारे सभी जन्पिर ने इस अविहान में अपना सहयोग कर रहे हैं और निश्चित रूप से जो हमारी पार्टी का स्वरूप है सर्व्यापी सर्विस पर सी इस अविहान को हम पूरा करें सर अभी मैं देख रहे हैं कि नए जो सरस्ते बंदे उनके जब कुराने सर्व्यों का रिनुवल नहीं है हमारे सरस्ता का कालखंट छे वर्सका होता है तो सरस्ता का कालखंट समात्थ होगी है तो हम सब को नए सरी से सरस्ते बना तो उसमें कुछ सरस्ते पहली बार बनने है और कुछ कम से कम 10, 10, 15, 20, 20 बार बन तो जैसे मैं हूँ मैं सन 18 से भाजपा का सुझा हूँ लेकिन संगेटन में 6 वर्स बाज संबेधान में ऐसी व्यदस्ता है कि हमें सदस्ता पुरानी सदस्ता सूने हो जाएगी और हमें नया नभीनी करन अपना कराना पर तो हम लोग का ल अपने परिवारों की रूप में लोग आगे तक पहुंचे हैं आज कोई जिले में नेतुरत कर रहा है कोई राज्य में कर रहा है कोई देश में कर रहा है यह परिवारवादी लोग हैं यह अपने परिवारों की रायने देख छेतर में बिरासत बढ़ा रहा है यह मैंने बात तो उसमें सर अब आभी जमानत मिली है कोई उनके उन्हें निर्दोस तो घोषित किया नहीं है दोस्मुक्त किया नहीं है भारती अंता पार्टिर हम सब लोग को देश के नागरी को ध्यर्रे रखना चाहिए और सब हम सब को नियाय पालिका में पूर्ण विश्वार्ण सर एक बात आ रही है कि वोजब जमानत में रहा है और वोट में ऐसा कर दिया कि अब वो सेक्रेट्रियेट में नहीं जाएंगे मुझे उसकी जानकारी नहीं है लेकिन मैं आपसे यह कह सकता हूँ कि हम सब को धेरे रखना चाहिए और देश की नयाय पालिका में सब को विश्वास है अभी वो जमानत पर रिहा हुए दोस मुक्त नहीं सर आजकल अधिलेश यादो हमलावर है जाती पर सवाल उठा रहा है कि जाती देखते हुए ऐसे में बठा दीशों को उन्होंने पाफिया बनाते हैं यह समाजबादी पाज़ी का चरित्र रहा है उनका इपिहास आवरते हैं तो जिस परकार से उनके साती सहिए होगी हमारे सनातन धर्म के बारे में सादू संतों के बारे में मठ मंदिरों के बारे में हमारी आस्था के प्रतिकों के बारे में इस परकार की बयान बाजिव करत हैं यह उनका चरित्र है लेकिन में मैं मुझे ऐसा लगता है कि हमारी सरकार भार्ट depend a.oung कर लुक नबड़९ के नेतेृता हमें केंद्र में संक्ल्ब हम अप्राद को समात कर जो दोसी हैं जो अपरादी है 수रके सरकार बिजी संबट कठोर कारवाई बगर किसी भेदवाव के कर लेकर लगातार जनता के बीच में है और मुझे विश्वास है अब सफने देखने का अधिकार सबको है लेकिन अभी ढ़ाई वर्स का समय है और हमारी सरकारों ने जो काम किये हम अपने कामों के दमपर जनता के बीच में है और मुझे मैंने जिसे कहा कि हमें विश्वास है उत्तर प्रदेश की जनता का आशिरवाद योगी जी के नेतरत मे अभी जो मोटा मोटा सूचना है आती है उत्तर प्रदेश में लगबग साथ लाट लोग सरस्य बने देश वर में दो करोड से ज्यादा सरस्य जैसा मैंने बताया कि हम लोग को लक्ष पूरा करना है और घरगर जाकर हम लोग समाज के सब बरगों सब छेत्रों में सरस्य बन और इस सरस्ता अभियान का के माध्यम से हम अपने संगठन की रचना संगठन का पुनर गठन संगठन का गठन करेंगे और एक प्रभावसाली और सर्वेश परसी और सर्व ब्यापी जो भाजपा है उस भाजपा सब के सामने आएगा मुझे उसकी जानकारी ने रण्यवादा आख